I was asking God कि why me, what I did wrong, why did you choose me? But I don't have answers. Nobody was giving me answers.
मन के हारे हार है, मन के जीते जीत। जिंदगी में हार और जीत को मन तय करता है। चुनौतियों के सामने खुद को बौना मान लेना हार है। अपनी मंजिल पर पहुंचने के लिए जूझना, बार बार गिरना और फिर हिम्मत बटोर कर खड़े हो जाना जीत है। साहस, संघर्ष और सफलता की ऐसी ही एक कहानी है किरण कनौजिया की, जिन्होंने मुश्किलों के आगे कभी हार नहीं मानी। जीत की जिद के लिए उन्होंने कुछ कर गुजरने की ठानी और लगातार प्रयास कर अपना लक्ष्य हासिल किया।
पहले मैंने जैसे स्कूलिंग करी, वहाँ पे था कि वो सिर्फ 10th तक था, फिर उसे हायर एजुकेशन करना है तो था कि अरे अब कैसे होगा। बट मेरे मॉम डैड ने इतना सपोर्टिव थे, जो एक आस पड़ोस के नेबर जो गाइड करते थे, जहाँ मम्मी पापा काम करते थे, तो वो कहते थे कि नहीं ये पढ़ने में बहुत अच्छी है, इसकी यहाँ पे स्टडी ब्रेक मत करो। तो उन्होंने फिर मुझे सपोर्ट किया, इनकरेज किया, तो मेरा एडमिशन DAV school में हो गया। फर्स्ट ईयर में मैंने टॉप करी यूनिवर्सिटी, मैं भी सरप्राइज थी। तो उसके बाद जो भी मेरा नेक्स्ट 2 इयर्स थे, उस प्रिंसिपल सर ने पूरी फी कंसेशन कर दिया। तो I was like 3 years I have studied almost in बहुत कम पैसों में ही मेरी पढ़ाई हो गई।
कामयाबी की सीढ़ियां तेजी से चढ़ती किरण की जिंदगी में मानो सब कुछ किसी सपने जैसा चल रहा था। अच्छी नौकरी और उज्जवल भविष्य। फिर अचानक उनकी जिंदगी को किसी की नजर लग गई। सब कुछ मानो बिखर सा गया। कभी ना भूलने वाला एक ऐसा दिन जिसने किरण की जिंदगी को हमेशा के लिए बदल दिया।
फर्स्ट सैलरी आई ट्रेनिंग के बाद, तो 25 दिसंबर को मेरा बर्थडे होता है, उससे एक दिन पहले 24 दिसंबर को मैं जब हैदराबाद से ट्रैवल कर रही थी, तो ट्रैवल करने के टाइम पे जब मैं पहुंचने वाली थी फरीदाबाद, तो पलवल रेलवे स्टेशन के पास वहाँ पे दो अननोन बॉयज़ आए।
और मैं लोअर बर्थ पे next to the exit door मैं वहाँ बैठी हुई थी। तो ऐसे ही नॉर्मल लगता है, तो उन्होंने मेरा बैग खींचा, मैंने भी खींचा, तो एकदम एग्जिट डोर में मैं बीच में थी, तो वो within like it was few seconds में मैं ट्रैक पे गिर जाती हूँ और मेरा पैर कट जाता है और ट्रेन चल रही है और एकदम सर्दियों का टाइम था और मुझे लगा कि क्या होगा, फिर मैं चिल्लाई हेल्प हेल्प।
किरण ने दोबारा ऑफिस तो ज्वाइन कर लिया, लेकिन कहीं ना कहीं उनके मन में एक टीस थी कि दुनिया उन्हें अब एक कमजोर या मजबूर की नजर से देखती है। उनकी जिंदगी में नया मोड़ तब आया जब चेकअप के दौरान उनके डॉक्टर ने उनसे पूछा, क्या आप दौड़ना चाहेंगी? फिर क्या था, पूरे आत्मविश्वास से किरण ने जवाब दिया, yes, I want to run.
Hyderabad में एक दक्षिण रिहैब करके ऑर्गेनाइजेशन है, वहाँ पे उन्होंने पूछा कि Kiran, do you want to run? मैंने कहा yes I want to run। कि वो एक अंदर से आग सी लगी हुई थी कि यार जब कुछ हो जाता है ना, जो हम लूज़ कर देते हैं लोग, उसी के लिए हमें आके कहते हैं यार टांग कट गई है, अब तो प्लास्टिक वाला पैर लग जाएगा, शादी कौन करेगा, बाहर कैसे जाएगी। तो जब मैं बोला ना कि हाँ हम रन कर सकते हैं, तो मैंने वो अपॉर्चुनिटी को खोया नहीं। Yes I want to run.
जहां एक कदम बढ़ाना भी भारी हो, वहां तेज दौड़ने की कल्पना करना मुमकिन नहीं लगता। लेकिन किरण का जुझारू जज्बा उन्हें हिम्मत दे रहा था। फौलादी इरादों का हाथ पकड़कर किरण ने एक नई शुरुआत की। एक एक कदम बढ़ाते हुए किरण ने अपने लक्ष्य को 1 किलोमीटर से 10 और फिर 15 किया। फिर एक दिन आया जब उन्होंने 21 किलोमीटर की हाफ मैराथन में हिस्सा लेने का फैसला लिया और इसके बाद दुनिया ने किरण के जज्बे को सलाम किया।
I became like a kid, कि बेबी जैसे उसको हम सिखाते हैं कि ना left right foot forward, right leg foot forward, तो मैं वो मुझे सिखा रहे थे और मुझे रोना आ रहा था, यार किरण तू चलना भूल गई, कि मतलब इस पूरी 25 साल में मैंने कभी खुद ही नहीं सोचा कि मैं चल कैसे रही थी। फिर वहाँ से जब मेरे एक बार कदम बढ़ गए, फिर मैंने उसको उसके बाद मैंने पीछे मुड़ के नहीं देखा। फिर वो मैंने सोचा अब तो मुझे कुछ करना ही है। फिर वहाँ से एक स्टेप फॉरवर्ड जब लिया तो ट्रेनिंग स्टार्ट करी, 1 किलोमीटर स्टार्ट किया, 2 किलोमीटर स्टार्ट किया, फिर ऐसे धीरे धीरे मैंने 10 किलोमीटर किया। फिर लगता है यार 10 किलोमीटर अब क्या, नेक्स्ट क्या, फिर मैंने चैलेंज किया अपने आप को ही कि मेरे को 21 किलोमीटर का हाफ मैराथन रन करना है।
किरण कनौजिया के इस पूरे सफर में एक हमदर्द जो हर उतार चढ़ाव में उनके साथ कंधे से कंधा मिलाकर खड़ी रही, वो थी उनकी बहन सुमन।
जैसे वो कर रही हैं, मैं भी उनके पीछे पीछे अभी तक कर ही रही हूँ, बट मैं सोचती हूँ मैं हमेशा उनके साथ रहूँ, हमेशा हेल्प करूँ उनकी, जब उनको ज़रूरत पड़े मेरी मैं उनके पास खड़ी रहूँ।
तेज तूफान के थपेड़े सहकर अपनी कश्ती को साहिल पर ले आना उनके लिए एक जीत है और दुनिया के लिए प्रेरणा।
हैदराबाद में थी मैं, वहाँ पे एक बॉम्ब ब्लास्ट हुआ था, तो हमें पता चला कि one girl lost her leg. तो when I met her, उसको नहीं बताया था कि मेरी लेग नहीं है। जब उसने मुझे देखा ना कि I am standing in front of her, she was like very happy. वो एक उम्मीद कि when there was nobody to support me, at least I can support someone when they are in that phase. So इस चीज़ से मुझे भी खुशी होती है और मुझे भी इनकरेजमेंट मिलता है, Kiran you don't stop here, keep moving.
अपनी तकलीफ को भूलकर हारी हुई बाजी को पलटने और जीतने का जो जज्बा और जुनून किरण कनौजिया ने दिखाया, वो हर उस शख्स के लिए एक मिसाल है जो कठिनाइयों में मुस्कुराना और जिंदगी जीना भूल जाते हैं।
Lottoland presents JeetengeHum.